Hello everyone, welcome to my channel Surbhi Classes. Today I am going to talk about future indefinite tense. आज हम बात करेंगे Future indefinite tense के बारे में, जानने की कोशिश करेंगे होता क्या है। Future indefinite tense ये होते हैं जो भविष्य के बारे में बात करते हैं। भविष्य में कोई घटनाएं होने वाली हैं, जो एक्शन होने वाले हैं, जो क्रियाएं होने वाली हैं, जो आज ना होकर कल होने वाली है, उसके बारे में ये बताते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू जानने की कोशिश करेंगे। मैं कुछ वर्ब्स बोल रहा हूँ, जैसे जाएगा, खाएगा, आएगा, रहेगा, बोलेगा, सीखेगा। ये सारे जो वर्ब्स हैं ये बात कर रहे हैं आने वाले समय में ये होंगे, जो अभी नहीं हो रहे आने वाले समय में होंगे। जैसे कल मैं आऊँगा, कल मैं आपको पढ़ाऊँगा, मेरे पापा मुझे पैसे देंगे, आपकी बहन कॉलेज जाएगी, मैं आपसे बात नहीं करूँगा। ये जितने भी tenses क्या है, ये आने वाले समय में कोई चीज़ें होने वाली हैं, कुछ घटनाएं होने वाली, कुछ एक्शन होने वाले आने वाले समय, उनकी ओर ये बताते हैं। अब इनका spoken english में बड़ा ही अच्छा इस्तेमाल होता है, बहुत हम इस्तेमाल करते हैं इसका। पहले तो हम जान लेंगे कि इसके सिग्निफिकेंस के बारे में, कि इसकी पहचान क्या है, कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि ये Future indefinite है, पास्ट है या फिर प्रेजेंट है। किसी भी क्रिया के लास्ट में, यानी किसी भी एक्शन के लास्ट में अगर गा, गे, गी है तो होगा Future indefinite tense. और जब ये पता चल, जैसे एक, एक एग्जाम्पल है, वह स्कूल जाएगी, वह स्कूल जाएगी में एक्शन है हमारा जाना, और जाना के लास्ट में लगा हुआ है गी, यानी जाएगी। तो ये जो गी वर्ड आ रहा है इसके अंदर, ये हमारा क्या बता रहा है, Future indefinite tense. जैसे मैं खाऊंगा, आप यहाँ बैठोगे, वो नहीं पढ़ेगा, क्या मैं तुमसे बात करूंगा, ये सारे सेंटेंस क्या है, Future indefinite tense है। अब जब ये पता चल गया हमारा कि क्रिया के लास्ट में आगे की आएगा तो ये Future indefinite है। स्ट्रक्चर क्या होगा इसका, सबसे पहले हम बात करेंगे सब्जेक्ट की। सब्जेक्ट के बाद आएगा हमारा शैल या will plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। सबसे सिंपल है ये, कुछ नहीं करना आपको, सब्जेक्ट, शैल और will plus verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे कि एग्जाम्पल है, she will go to school, वो स्कूल जाएगी। इसमें क्या हुआ, सी हमारा सब्जेक्ट है, शैल और विल, और शैल और विल के बारे में मैं एक्चुअली बताऊंगा। आई और वी जो होते हैं अपने साथ शैल लेके आते हैं, और रेस्ट जो होते हैं ही हो गए, यू हो गए, दे हो गए, ये अपने साथ विल लेके आते हैं। तो यहाँ सी है तो क्या आएगा, विल आएगा। She will go to school, तो सी हमारा सब्जेक्ट है, विल हमारा क्या हो गया, वर्ब की तरह इस्तेमाल हो रहा है, इसको मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब भी कह सकते हैं। उसके बाद मेन वर्ब हमारा क्या है, V one. She will go to school. तो क्या करेंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर शैल और will plus verb की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो बन गया हमारा she will go to school.
ये तो था हमारा अफर्मेटिव। क्वेश्चन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्वेश्चन के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, विल को सी के पहले लगा देंगे, तो बन गया मेरा will she go to school. और किसी चीज में चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ क्या करना है हमको, विल की जगह को चेंज करके सी के पहले रख देना है। तो बन गया मेरा will she go to school, क्या वो स्कूल जाएगी। She will not go to school, वह स्कूल नहीं जाएगी। नेगेटिव क्या बनेगा, she will not go to school, यानी विल में नॉट लगा करके बाकी सेंटेंसेस को एज इट इज छोड़ देना है। तो बन गया मेरा she will not go to school. अब हम बात करेंगे इंट्रोगेटिव नेगेटिव की। Will she not go to school का क्या मतलब हो गया, क्या वो स्कूल नहीं जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, विल भी लग रहा है और नॉट भी लग रहा है। तो ये चार तरह के सेंटेंसेस होते हैं जिनको हम इस्तेमाल करते हैं। She will go to school, वो स्कूल जाएगी। Will she go to school, क्या वो स्कूल जाएगी। She will not go to school, वो स्कूल नहीं जाएगी। Will she not go to school, क्या वो स्कूल नहीं जाएगी। अब इनको प्रैक्टिस करना है और इस प्रैक्टिस का नाम मैंने रखा है फोर वेज। कैसे प्रैक्टिस करनी है आपको, आई पे बोलना है, वी पे बोलना है, यू पे बोलना है, ही पे बोलना है, सी पे बोलना है, दे पे। जैसे अगर मुझे आई पे प्रैक्टिस करनी होगी तो मैं बोलूंगा आई सेल, क्योंकि आई और वी अपने साथ क्या लाते हैं, सेल लाते हैं। तो मैं बोलूंगा I shall go to school, shall I go to school, I shall not go to school, shall I not go to school. उसी तरह वी पे, we shall go to school, shall we go to school, we shall not go to school, shall we not go to school. ये हो गया मेरा we. You, you will go to school, will you go to school, you will not go to school, will you not go to school. सबका मतलब वही होगा, सिर्फ क्या करना होगा आपको, सब्जेक्ट को चेंज करना होगा और इसको बोलकर प्रैक्टिस करनी होगी। और इस प्रैक्टिस का नाम मैंने रखा है फोर वेज। इसको आपको बोल कर प्रैक्टिस करना, आपको लिखना नहीं है, आपको बोलना है। पहले आई पे बोलेंगे, वी पे बोलेंगे, यू पे, ही, सी और दे। और सबसे बड़ी बात क्या है कि सब्जेक्ट चेंज होंगे, लेकिन आई वी पे जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या लगेगा, सेल, और रेस्ट के साथ विल। ध्यान देनी होगी इन बातों को। आगे बढ़ते हैं। अब बनाने कुछ एग्जाम्पल्स हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स मैंने रख लेंगे जिसमें मैंने सब्जेक्ट, सेल और विल लगाया और वर्ब लगाया। जैसे पहला सेंटेंस, आई सेल मीट, मैं मिलूंगा। We shall ask, हम लोग पूछेंगे। He will eat, वो खाएगा। माय ब्रदर will buy, मेरा भाई खरीदेगा। शी will beat, वो क्या करेगी, पीटेगी। She will beat. These kids will play, ये बच्चे खेलेंगे। सिंपल सा वर्ड, इसमें सब्जेक्ट लगा देना है, सेल लगाओ और एक वर्ब को ले आओ, एक सेंटेंस बन गया। जैसे ही के साथ विल आ गया और इट लगा दिया, he will it. It के जगह मैं अगर इसमें कम लगा देता तो बन जाता ही will come, वो आएगा। अगर मैं इट के जगह पे ड्रिंक लगा देता, he will drink, वो पिएगा। ईट के जगह पे रन लग देता तो बन जाता he will run, वो भागेगा। तो सबसे सिंपल सेंटेंस यही होता है, सब्जेक्ट लगाओ, सेल और विल को लगाओ और कोई भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ला दो, उसका एक मीनिंग हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। अब उसमें तो मैंने बात की थी सब्जेक्ट, वर्ब, शैल, विल और वर्ब की बात की थी। यहाँ पर मैंने क्या किया, एक चीज़ एक्स्ट्रा लगाई है, वो है हमारा object. I shall meet you, मैं तुमसे मिलूंगा, तो ऑब्जेक्ट हमारा यू लग गया, तो एक सेंटेंस बन गया आई शैल मीट यू। उसी तरह वी शैल आस्क हिम, हम लोग उससे पूछेंगे। ही विल ईट ग्रेप्स, वो अंगूर खाएगा। My brother will buy a watch, मेरा भाई एक घड़ी खरीदेगा। शी विल बीट यू, वो तुम्हें पीटेगी। These kids will play this game, ये बच्चे इस गेम को खेलेंगे। तो ये सिंपल से इसमें क्या था, सब्जेक्ट, शैल, विल, वर्ब, और मैंने एक एक्स्ट्रा क्या लगाया था, ऑब्जेक्ट। और इसके पिछले वाले स्लाइड में मैंने क्या लगाया था, सब्जेक्ट, शैल, विल और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहाँ मैंने सिर्फ क्या किया था, ऑब्जेक्ट पर। देखते हैं आगे। अब जैसे मैंने बोला था कि सेंटेंस के चार फॉर्म मैंने बताए थे सबसे फर्स्ट वाली स्लाइड में, जहां मैंने बात किया था चार सेंटेंस के बारे में, अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव। अब जैसे अफर्मेटिव सेंटेंस, हम चार तरह से सेंटेंस बोलते हैं, उसका पहला होता है अफर्मेटिव सेंटेंस, जहां हम बात करें अफर्मेशन की। जैसे I shall meet your friend, मैं आपके दोस्त से मिलूंगा। शी विल डांस हियर, वह यहाँ नाचेगी। They will sell my book, वे मेरी किताबें बेचेंगे। She will buy a flat today, वो आज एक फ्लैट खरीदेगी। सिंपल अफर्मेटिव सेंटेंस है, आपको अफर्मेशन में ले जाना है, आपको सेंटेंस को अफर्मेटिव तरीके से बोलना है, जिसमें ना ना की बात नहीं होगी, सिर्फ हाँ वाली बात होगी। जैसे मैं जाऊंगा, मैं खाऊंगा, मैं पढ़ूंगा, मैं लिखूंगा, तुम आओगे, वो वहाँ जाएगा, ये सारे सेंटेंस अफर्मेटिव सेंटेंस है। अब जैसे नेक्स्ट हमारा होता है नेगेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव हो गया, नेगेटिव। नेगेटिव में क्या करना है आपको, शैल विल के साथ नॉट लगाना है। क्या लगाना है, शैल विल के साथ नॉट का इस्तेमाल करना है। अब बाकी सारी चीजें वैसी ही रहेंगी। जैसे I shall not meet your friend, मैं आपके दोस्त से नहीं मिलूंगा। सिंपल सा बन गया I shall not meet your friend. उसी तरह second, she will not dance here, वो यहाँ नहीं नाचेगी। They will not sell my book, वे मेरी किताबें नहीं बेचेंगे। She will not buy a flat today, वो आज एक फ्लैट नहीं खरीदेगी। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे अफर्मेटिव सेंटेंस के और नेगेटिव सेंटेंसेस के। Next interrogative sentence. Interrogative sentence दो तरह से बनते हैं, एक तो होते हैं स्टार्ट विद शैल और विल, और दूसरा होता है डब्ल्यू एच क्वेश्चन। तो हम सबसे पहले बात करेंगे शैल और विल से। जैसे shall I go to market, क्या मैं बाजार जाऊंगा। सबसे पहले मैंने क्या किया, शैल को लगाया, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और बाकी का जो वर्ड्स आते हैं उसके बाद। तो बन गया मेरे shall I go to market, क्या मैं बाजार जाऊंगा। विल शी मैरी हिम, क्या वो उससे शादी करेगी। विल दे लर्न फ्रेंच, क्या वह फ्रेंच सीखेंगे। Will she come to office, क्या ऑफिस आएगी। ये थे हमारे कुछ एग्जाम्पल्स इंट्रोगेटिव सेंटेंस के जो शैल और विल से बन रहे हैं।
अब हम बात करेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस के जो डब्ल्यू एच क्वेश्चन से बनेंगे। जैसे shall I go to market, ये तो मेरा सेल विल से स्टार्ट था। इसके आगे हम क्या करेंगे, वेन लगा देंगे, तो बन गया when shall I go to market, मैं बाजार कब जाऊंगा। Why will she marry him, यानी will she marry him के पहले क्या लग गया वाई, तो क्या बन गया why will she marry him, वो उससे शादी क्यों करेगी। उसी तरह will they learn French के पहले हाउ लग गया तो बन गया how will they learn French, वे फ्रेंच कैसे सीखेंगे। For whom will she come to office, वो किसके लिए ऑफिस आएगी, यानी will she come to office के पहले लग गया फॉर होम, फॉर होम का मतलब होता है किसके लिए, तो ये बन गया वो किसके लिए ऑफिस आएगी। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि इंटरोगेटिव सेंटेंस सेल और विल और डब्ल्यू एच क्वेश्चन दोनों से बनते हैं। उसी तरह से हमारा होता है interrogative negative sentence. Interrogative negative sentence में इंट्रोगेटिव तो होगा, क्वेश्चन तो पूछे ही जाएंगे, साथ में साथ वो क्या बात करेंगे, नेगेटिव के बारे में बात करेंगे। जैसे ये भी हमारे दो तरह से बनते हैं, इंट्रोगेटिव नेगेटिव क्वेश्चन भी होते हैं हमारे दो तरह से बनते हैं। एक होता है स्टार्ट विद सेल विल और दूसरा होता है स्टार्ट विद डब्ल्यू क्वेश्चन। तो सेल विल से क्या बनेंगे, shall we not play here, क्या हम यहाँ नहीं खेलेंगे। Will she not buy it, क्या वो इसे नहीं खरीदेगी। देख रहे हैं विल सी नॉट, यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले सेल और विल पहले आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और object. Will she not buy it, क्या वो इसे नहीं खरीदेगी। उसी तरह will they not teach him, क्या वे उसे नहीं सिखाएंगे। Will she not talk to you, क्या वो आपसे बात नहीं करेगी। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जहां पर सेल और विल और साथ ही साथ नॉट भी आ रहा है। जैसे सेल, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर प्ले, फिर here. Shall we not play here, क्या हम यहाँ नहीं खेलेंगे। क्वेश्चन भी आ रहा और नेगेटिविटी भी आ रही। अब क्या करना है, इन्हीं सब सेंटेंसेस के आगे अगर हम डब्ल्यू एच क्वेश्चन लगा देते हैं तो इसका अर्थ बदल जाएगा। जैसे shall we not play here के पहले मैंने क्या लगा दिया है, वाई, तो क्या बन गया, why shall we not play here, हम लोग यहाँ क्यों नहीं खेलेंगे। देख रहे हैं ना क्या बन गया, क्यों नहीं। अब next will she not buy it के पहले वेयर लग गया तो बन गया where will she not buy it, वह इसे कहाँ नहीं खरीदेगी। When will they not teach him, वे उसे कब नहीं सिखाएंगे, तो बन गया will they not teach him के पहले लग गया वेन, तो बनता है हमारा when will they not teach him, वे उसे कब नहीं सिखाएंगे। उसी तरह next will she not talk to you के पहले लग गया हाउ, तो बन गया how will she not talk to you, वो आपसे बात कैसे नहीं करेगी। ये थे कुछ एग्जांपल्स इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस जो कि सेल विल से बनेंगे और दूसरे डब्ल्यू क्वेश्चन से।
अब देखना क्या है Future indefinite tense का spoken english में कैसे इस्तेमाल करें। कुछ सेंटेंसेस मैंने इस स्लाइड पे दे रखे हैं, आप उसको देखें और पढ़ें। जैसे पहला है, I will not leave you wherever you go, जहाँ कभी तुम जाओ जाओगे मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूँगा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा जहाँ भी तुम जाओ। Will you help me in this situation, क्या आप इस स्थिति में मेरी मदद करेंगे। She will not let it happen, वो इसे नहीं होने देगी। What will people से, लोग क्या कहेंगे। If you do such things, अगर आप ऐसा काम करते हैं तो लोग क्या कहेंगे। How long will you wait for him, तुम कब तक उसका इंतजार करोगे। I will teach you a lesson, मैं तुम्हें मजा चखा दूँगा। One day he will become an I A S officer, एक दिन वो आई ए एस ऑफिसर बनेगा। Will you do me a favour, क्या आप मेरा काम करोगे। When will you give me time to discuss, आप मुझे कब समय दोगे डिस्कस करने का। ये थे हमारे Future indefinite से रिलेटेड वो सारी जानकारियाँ जो मैंने इस वीडियो के माध्यम तक पहुंचाई हैं। आप इसको पढ़ें, समझें और इसको ट्राई करें। हाँ, एक बात जरूर कहना चाहूँगा कि फोरवेज की प्रैक्टिस आप करते रहें। फोरवेज ही एक ऐसा चीज़ है जिसकी प्रैक्टिस के द्वारा ये सारी सेंटेंसेस आपके जवाब पे आ जाएंगी और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मैं किसी और सब्जेक्ट को लेकर मिलूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।